Hello everyone, welcome to SuccessWithRaiAcademy. 27 अप्रैल 2023 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहली हम न्यूज़ ले रहे हैं कि समलैंगिक विवाह का मुद्दा संसद पर छोड़ा जाए। ये स्टेटमेंट दिया है केंद्र सरकार ने और ये केंद्र सरकार ने यानी कि सॉलिसिटर जनरल जो तुषार मेहता हैं भारत के, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में ये जवाब दिया है। और जिस तरीके से पिछले लगभग 10 से 12 दिनों में ये मुद्दा जो ज्वलंत मुद्दा बना हुआ है, क्योंकि अभी आपने 2-3 दिन पहले भी न्यूज़पेपर में देखा होगा कि जो संत समाज है उन्होंने भी एक तरीके से चेतावनी दी थी कि इस तरीके का कोई भी कानून भारत में पारित नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये भारतीय जो संस्कृति है, कल्चर है, उसके बिल्कुल खिलाफ है। भारत में ऐसी कोई सभ्यता पनप नहीं सकती है जो एक कुरीति को फैलाए, यानी कि समलैंगिक विवाह को बढ़ावा दे। तो उसी को लेकर जब केंद्र सरकार के पास कई तरीके के सुझाव, कई तरीके की बातें सामने आई, उसके बाद केंद्र सरकार ने जो ये मामला चल रहा है उसकी जो सुनवाई थी, उसके बाद ये स्टेटमेंट तुषार मेहता द्वारा आया है। इससे पहले भी आपने देखा होगा कि कई ऐसे जो केस थे उसको जो सॉलिसिटर जनरल हैं तुषार मेहता, उन्होंने उस उन केसों के लिए समय मांगा था, क्योंकि वो ये कह रहे थे सुप्रीम कोर्ट में कि अभी हम समलैंगिक कानून जो बनने वाला है या इसकी जो चर्चा चल रही है, जो बहस चल रही है सुप्रीम कोर्ट में, उसमें व्यस्त हैं। तो अब देखिए इसका क्या एंड होता है। हालांकि जहां तक सुप्रीम कोर्ट भी इसी फैसले को, मतलब इस बात को मानेगा कि जो ये पूरा स्टेटमेंट है या जो ये पूरा विवाद है वो संसद द्वारा ही निपटाया जाए। और जहां तक संसद की बात है, संसद में भी यही पारित होगा कि समलैंगिक कानून को मान्यता ना दी जाए। अब देखिए इसमें जो जिस जिस तरीके से कोर्ट इसे संसद पर छोड़ना भी चाहेगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट आजकल समलैंगिक विवाह की कानूनी मान्यता देने और ऐसी शादियों का पंजीकरण किए जाने की मांग वाली करीब 20 याचिकाओं पर सुनवा, सुनवाई कर रही है। मामले की सुनवाई प्रधान न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली 5 सदस्यीय विधानसभा पीठ कर रही है। याचिकाकर्ता की ओर से बहस पूरी होने के बाद केंद्र सरकार ने पक्ष रखा। केंद्र सरकार की तरफ से सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता और वकील कनु अग्रवाल पेश हुए। सॉलिसिटर जनरल ने कहा कि भारत की परंपरागत विधि विधायी नीति में परंपरागत पुरुष और परंपरागत महिला को ही मान्यता दी गई है। और जिस तरीके से इसमें और भी कई देशों ने इसको मान्यता नहीं दी है उसका उदाहरण दिया गया और ये भी बोला कि भारतीय समाज में इसको किसी भी हाल में स्वीकार नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं कि छत्तीसगढ़ का जो दंतेवाड़ा जिला है वहां पर एक विस्फोट किया गया और जो नक्सलियों द्वारा आईईडी द्वारा उस धमाके में 10 जवान शहीद हो गए और ये सभी जवान दंतेवाड़ा से हेडक्वार्टर की तरफ जा रहे थे और ये लगभग ये दूरी जो थी वो बासठ किलोमीटर थी, जैसा कि आपको इस ग्राफ में दिखाई दे रहा है। और उससे पहले ही दो गाड़ियों में 20-20 सैनिक करके जा रहे थे और एक गाड़ी जब निकल गई और दूसरी जैसे ही निकल रही थी, दूसरी गाड़ी को यानी कि पिकअप को टारगेट बनाया गया। इसमें 10 जवान और ड्राइवर तत्काल वहीं पर उनकी मौत हो गई। अब न्यूज़ को देख लेते हैं कि जो छत्तीसगढ़ का दंतेवाड़ा जिला है उसमें बुधवार को नक्सलियों ने आईईडी लगाकर विस्फोट कर दिया, जिसमें डिस्ट्रिक्ट रिजर्व गार्ड यानी कि डीआरजी के 10 जवान शहीद हो गए। सभी तीन दिनों के तलाशी अभियान के बाद पिकअप वाहन से दंता दंतेवाड़ा जिला मुख्यालय लौट रहे थे। मैंने आपको बताया और ग्राफ में भी बताया हुआ है कि 60 से बासठ किलोमीटर की दूरी थी। अब ये विस्फोट इतना भयावह था, इतना मतलब पावरफुल था कि सात फीट गहरा हो, गड्ढा हो गया और मतलब दो किलोमीटर की रेंज तक इसका धमाका सुना गया। राज्यपाल जो हैं वो विश्वभूषण विश्वभूषण हरिश्चंद्र और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, उन्होंने वारदात की निंदा करते हुए कहा कि जो भी नक्सली हैं वो अपने मंसूबे में कभी सफल नहीं हो पाएंगे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने जो मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल, उनसे फ़ोन पर बातचीत की और उन्हें आश्वासन दिया कि केंद्र से जो कुछ भी मदद हो पाएगी वो राज्य सरकार की मदद करेंगे। सुरक्षा बल के एक अधिकारी ने भी बताया कि अरनपुर क्षेत्र में नक्सलवादियों की उपस्थिति की सूचना पर तीन दिन पहले ही 80 डीआरजी जवानों की एक टुकड़ी अरनपुर कैंप पहुंची थी। तलाशी अभियान के बाद बुधवार दोपहर जवानों को कैंप से 10 से 12 गाड़ियों में दंतेवाड़ा लौटना था। शुरू में दो गाड़ियों में 20 जवान दंतेवाड़ा के लिए रवाना हुए। दोनों जवानों के बीच करीब सॉरी दोनों वाहनों के बीच 400 मीटर का फासला था। आप समझिए कुछ ये फासला कुछ भी नहीं था, मतलब, लेकिन उन्हें सिर्फ एक ही गाड़ी को टारगेट करना था। तो अब आने वाले दिनों में इसका बदला किस तरीके से लिया जाता है वो देखा जाएगा। नेक्स्ट है कि सूडान से दिल्ली पहुंचा 360 भारतीयों का जत्था। लगभग 500 लोगों को लाना है सूडान से और ऑपरेशन कावेरी चलाया जा रहा है, जिसके तहत 360 भारतीयों का पहला जत्था बुधवार को वायुसेना के विमान से दिल्ली पहुंच गया है। इन भारतीयों को जेद्दा यानी कि सऊदी अरब के रास्ते स्वदेश लाया गया है। दिल्ली पहुंचने पर इन सभी भारतीयों ने जयकारा लगाया भारत माँ का, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को धन्यवाद दिया, भारत माता की जय, भारतीय सेनाबाद जिंदाबाद, भारतीय सेना जिंदाबाद, इस तरीके के नारे लगाए गए हैं। इससे पहले वायुसेना के दो विमानों ने 250 से अधिक भारतीयों को सुरक्षित निकालकर जेद्दा पहुंचाया। मंगलवार को नौसेना के जहाज आईएनएस सुमेधा से 278 नागरिकों को जेद्दा लाया गया था।
चलिए नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं कि देश में खोले जाएंगे एक सौ सत्तावन नए नर्सिंग कॉलेज। देखिए, नर्सों की जो बढ़ती मांग है उसको देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में जो कैबिनेट की बैठक हुई है उसमें एक सौ सत्तावन नए नर्सिंग कॉलेज खोले जाएंगे। ये सभी नर्सिंग कॉलेज नए मेडिकल कॉलेजों के साथ ही खोले जाएंगे। इसके साथ ही चिकित्सा उपकरणों के आयात पर भी निर्भरता को कम करने पर विचार किया गया और राष्ट्रीय चिकित्सा उपकरण नीति को भी मंजूरी दे दी गई है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बजट भाषण में इन नर्सिंग कॉलेजों को खोलने का ऐलान किया था। स्वास्थ्य मंत्री जो हैं हमारे मनसुख मांडविया, उन्होंने बताया कि नर्सिंग कॉलेजों की जो पढ़ाई होगी इसमें बीएससी नर्सिंग की पढ़ाई होगी। फिलहाल देश में बीएससी नर्सिंग की कुल एक दशमलव अट्ठारह लाख सीटें हैं और जो नए कॉलेज खोले जाएंगे यानी कि एक सौ सत्तावन नए कॉलेज खोले जाएंगे उससे पंद्रह हज़ार सात सौ सीटें और बढ़ जाएंगी, यानी कि हर कॉलेज में सौ सीटें होंगी। इसमें बताया कि सौ करोड़ रुपए का खर्च आएगा सभी कॉलेजों को खोलने में। दो साल के भीतर सभी नर्सिंग कॉलेज खोल दिए जाएंगे। नए नर्सिंग कॉलेज खुलने से इनके राज्यवार वितरण में असमानता दूर करने में भी मदद मिलेगी। मांडविया ने कहा कि अभी नर्सिंग कॉलेजों में चालीस प्रतिशत आंध्र प्रदेश, केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु में सीमित हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है, नौ साल में तिरपन हजार आठ सौ अड़सठ किलोमीटर बढ़ा राष्ट्रीय राजमार्ग नेटवर्क। देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पिछले नौ साल में बुनियादी ढांचे के विकास की गति की सराहना की है, खासकर सड़क निर्माण के क्षेत्र में। इस अवधि में किए गए प्रयासों को अर्थव्यवस्था के लिए बेहद अहम बताते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास के लिहाज से गत नौ वर्ष परिवर्तनकारी रहे हैं। उन्होंने केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी के एक ट्वीट को साझा करते हुए लिखा कि बेहतर सड़क संपर्क ने अर्थव्यवस्था के अन्य महत्वपूर्ण क्षेत्रों को बहुत मजबूत किया है। गडकरी ने अपने ट्वीट में एक अप्रैल दो हज़ार चौदह से मार्च दो हज़ार तेईस तक राष्ट्रीय राजमार्ग के नेटवर्क, नेटवर्क में तिरपन हजार आठ सौ अड़सठ यानी लगभग लगभग चौवन हजार किलोमीटर की वृद्धि होने की सूचना दी थी। इसके अनुसार दो हज़ार चौदह में अप्रैल तक देश में राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई इक्यानवे हजार दो सौ सत्तासी किलोमीटर थी, जो अब एक लाख पैंतालीस हजार एक सौ पचपन किलोमीटर तक पहुंच गई है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है कि हमारा लक्ष्य सभी का अच्छा स्वास्थ्य और कल्याण, ये स्टेटमेंट दिया है नरेंद्र मोदी ने। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुधवार को स्वास्थ्य के लिए भारत की दृष्टि का मतलब केवल बीमारियों की कमी नहीं है, हमारा लक्ष्य सभी का अच्छा स्वास्थ्य और कल्याण है। प्रधानमंत्री मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए नई दिल्ली के प्रगति मैदान में one earth one health And vantage health care India 2023 के छठवें संस्करण का उद्घाटन करते हुए ये बात बोली है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि हमारा लक्ष्य सभी का शारीरिक, मानसिक और सामाजिक कल्याण है। वैक्सीन और दवाओं के माध्यम से जीवन बचाने के महान मिशन में भारत को कई देशों का भागीदार होने पर गर्व भी है। भारत ने कोविड महामारी के दौरान 30 करोड़ से अधिक वैक्सीन डोज 100 से ज़्यादा देशों में मदद के तौर पर पहुंचाई। यह हमारी क्षमता और प्रतिबद्धता को दर्शाता है। उन्होंने कहा कि हमारा लक्ष्य न केवल हमारे नागरिकों के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए स्वास्थ्य सेवा को सुलभ और किफ़ायती बनाना है। नेक्स्ट न्यूज़ है, पैक्स के लिए बनी नई नियमावली को 17 राज्यों ने स्वीकार किया। ये स्टेटमेंट दिया है अमित शाह ने, हमारे केंद्रीय गृह मंत्री ने। केंद्र सरकार प्राथमिक कृषि साख समितियों यानी कि पैक्स के माध्यम से सहकारिता क्षेत्र को समृद्ध करने के अभियान में जुटी है। पैक्स के गठन के लिए नई नियमावली बनाई गई है, जिसे अभी तक 17 राज्यों ने स्वीकार कर लिया है। शेष राज्यों ने भी रुचि ली है और पूछताछ कर रहे हैं। केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने सोमवार को पत्रकारों से बातचीत में कहा कि देश में पाँच वर्षों के भीतर दो लाख पंचायतों में नए पैक्स का गठन किया गया है। अभी तिरसठ हजार पैक्स काम कर रहे हैं। इन सभी में कंप्यूटर लगाए जा रहे हैं, जिसमें ढाई हजार करोड़ की लागत आ रही है। सभी पैक्स में स्थानीय भाषा में कामकाज होगा, सबका प्रतिदिन ऑडिट भी होगा। जिन राज्यों ने नई नियमावली को स्वीकार कर लिया है, वहां पैक्स ने गठन की प्रक्रिया शुरू भी कर दी है। नई नियमावली के तहत बहुउद्देशीय पैक्स का गठन होगा, जिसमें 25 सेवाएं उपलब्ध होंगी। पैक्स के जरिए सहकारिता के क्षेत्र में पारदर्शिता लाई जाएगी। अमित शाह ने कहा कि आज़ादी के अमृत महोत्सव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सहकारिता क्षेत्र को पुनर्जीवित, सुदृढ़ और आदर्श बनाने के लिए नए सहकारिता मंत्रालय का गठन भी किया है। पैक्स के जरिए ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत करना मुख्य उद्देश्य है, जिसमें पेट्रोल पंप भी खोले जाएंगे और साथ ही एलपीजी वितरण बना, बनाने के लिए भी मंत्रालय स्तर पर नियमों का संशोधन किया जा रहा है। डेयरी, भंडारण, कृषि लोन देने की व्यवस्था, इफ्को डीलरशिप, बैंकिंग, सस्ते अनाज की दुकान, कॉमन सर्विस सेंटर, जल व्यवस्थापन जैसे काम दिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि इससे पैक्स की आमदनी बढ़ेगी। काम के विस्तार के साथ ही बड़े पैमाने पर रोजगार का भी सृजन होगा, क्योंकि इतने सारे कार्यों के लिए मैन पावर चाहिए होगी। नेक्स्ट है कि इको सेंसिटिव जोन में अब नहीं हो सकेगा खनन कार्य। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने अपने 2022 का जो उनका आदेश था, उन उसमें थोड़ा सा बदलाव किया है और उसमें नए प्रावधान जोड़ दिए हैं। अब प्रत्येक संरक्षित वन क्षेत्र, वन जीव पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के आसपास या फिर उसके एक किलोमीटर के क्षेत्र में व्यापक भू उपयोग कर बनने, बदलने वाली गतिविधियां नहीं होंगी। इस क्षेत्र को इको सेंसिटिव जोन यानी कि ई एस जेड कहा जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने पूर्व आदेश में यह बदलाव वन्य जीव पर आधारित याचिका की सुनवाई करते हुए कहा है। नेक्स्ट है न्यूज कि इजराइल को स्वतंत्रता की 75वीं वर्षगांठ पर जयशंकर ने बधाई दी है। देखिए, विदेश मंत्री एस जयशंकर ने इजराइल की स्वतंत्रता की 75वीं वर्षगांठ के मौके पर जो इजराइल के विदेश मंत्री हैं एली कोहेन, उनको और सभी इजराइल दे, देशवासियों को बधाई दी है। जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा कि स्वतंत्रता की 75वीं वर्षगांठ के महत्वपूर्ण पड़ाव पर वित्त मंत्री जो हैं एली कोहेन, उनको भी बधाई दी गई है। और उन्होंने बताया कि जिस तरीके से हमारे संबंध यानी कि भारत और इजराइल के संबंध आगामी कुछ वर्षों में अच्छे हुए हैं, दोनों में द्विपक्षीय संबंध मजबूत हुए हैं, रक्षा क्षेत्र के समझौते हो रहे हैं या फिर राजनीतिक तौर पर जो प्रगाढ़ता बढ़ी है उसको हम जारी रखना चाहेंगे। और भारत ने 17 सितंबर 1950 को इजराइल को अपनी मान्यता देने की घोषणा की थी। इसके तुरंत बाद यहूदी एजेंसी ने मुंबई में एक आव्रजन कार्यालय की स्थापना भी की थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 4 से 6 जुलाई 2017 को इजराइल की ऐतिहासिक यात्रा भी की थी। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं कि जयशंकर और बिलावल मुलाकात की संभावना कम। अब देखिए, शंघाई सहयोग संगठन के में जो विदेश मंत्रियों की अगले हफ्ता हफ्ते जो बैठक होने वाली है यानी कि 3 और 4 मई को, उसमें भारत और पाकिस्तान के विदेश मंत्रियों के बीच जो द्विपक्षीय मुलाकात होने वाली थी उसकी संभावना अब कम ही नजर आ रही है। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने एक दिन पहले पनामा में जिस तरीके से आतंकवाद के मुद्दे पर पाकिस्तान को घेरा, वह इस बात का संकेत है कि चुनावी साल में भारत पड़ोसी देश के साथ रिश्तों को लेकर खास उत्साह दिखाने को तैयार नहीं है। दूसरी तरफ जयशंकर और पाकिस्तान के विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो के बीच मुलाकात की संभावना को देखते हुए पाकिस्तानी सेना ने भी कश्मीर राग अलापना छोड़ दिया है। हाल ही में जिस तरीके से पुंछ में हुए आतंकी हमले की शुरुआती जांच में उंगली एक बार फिर पाकिस्तान की तरफ उठ रही है, साथ ही इस पूरे वर्ष कई राज्यों में चुनाव भी हैं, इन सभी को देखते हुए इस बैठक से एस जयशंकर किनारा करना चाहेंगे। नेक्स्ट न्यूज है, क्वाड शिखर सम्मेलन 24 मई को सिडनी में मोदी लेंगे हिस्सा। क्वाड के बारे में आप जानते होंगे, हिंद प्रशांत क्षेत्र में चीन के दबदबे को या उसकी दखल अंदाजी को कम करने के लिए क्वाड शिखर सम्मेलन, सॉरी क्वाड संगठन की स्थापना की गई थी। इसमें भारत, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और जापान देश शामिल हैं। लेकिन चीन हमेशा से ही इसको नाटो की तरीके सैन्य संगठन करार देता रहा है। उन्होंने बोला है कि ये हिंद प्रशांत क्षेत्र में जो दूसरे देशों की आवाजाही है उसको ख़त्म करने के लिए इन लोगों ने संगठन बनाया है। तो इन सब बातों को लेकर चीन इस संगठन को नकारता है, लेकिन भारत और जो बाकी देश हैं वो जिस तरीके से इस संगठन को मजबूत करते जा रहे हैं वो चीन के दबदबे को कम करेगा हिंद प्रशांत क्षेत्र में। देखिए, क्वाड का जो शिखर सम्मेलन है वो पिछले साल जापान में हुआ था और वो अब तक का सबसे सफल क्वाड सम्मेलन माना जा रहा था। उसमें कई फैसले भी लिए गए थे। उसके बाद अब जो ये क्वाड सम्मेलन होने जा रहा है 2024 का, सॉरी 2023 का, वो 24 मई को होने जा रहा है और ये ऑस्ट्रेलिया में होने वाला पहला क्वाड सम्मेलन है जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी हिस्सा लेंगे। इस सम्मेलन में हिंद प्रशांत क्षेत्र सहित कई मुद्दों पर आपसी सहयोग बढ़ाने पर चर्चा की जाएगी और पिछले क्वाड शिखर सम्मेलन में किए गए फैसलों की समीक्षा भी होगी। क्वाड में कौन से संगठन हैं आपको बता दिया गया। और ऑस्ट्रेलिया के जो प्रधानमंत्री हैं एंथनी अल्बनीज ने बुधवार को इस सम्मेलन के आयोजन की घोषणा की। उन्होंने बताया कि क्वाड एक खुला, स्थिर और संपन्न हिंद प्रशांत क्षेत्र बनाने के लेकर प्रतिबद्ध है ताकि सभी संप्रभुता, सुरक्षा और विकसित विकास को सुनिश्चित कर सकें। पिछले वर्ष सम्मेलन को क्वाड के सबसे महत्वपूर्ण सम्मेलन के तौर पर जाना जाता है। इसमें एक साथ कई फैसले लिए गए थे जो हिंद प्रशांत क्षेत्र में चीन के बढ़ते आक्रामक रवैये को चुनौती देता है। मसलन इसमें कहा गया था कि पूर्वी व दक्षिणी चीन सागर में समुद्री सीमा से जुड़े संयुक्त राष्ट्र के कानून का सही तरीके से पालन करने के लिए सभी सदस्य देश व्यापक सहयोग करेंगे। साथ ही समुद्र, समुद्री क्षेत्र में कोई भी ताकत का इस्तेमाल नहीं कर सकता है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है बिजनेस पेज से, और बिजनेस पेज में पहली न्यूज़ है कि आठ सेक्टर में शुरू हुई मैन्युफैक्चरिंग। देखिए, मैन्युफैक्चरिंग और जो निर्यात है उसको बढ़ाने के उद्देश्य से तीन साल पहले शुरू की गई प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव यानी पीएलआई स्कीम के तहत अब तक आठ सेक्टर में उत्पादन शुरू हो गया है। इन आठ सेक्टर में पाँच लाख करोड़ रुपए का इंक्रीमेंटल उत्पादन किया जा चुका है, जिससे तीन लाख रोजगार का सृजन हुआ है। इन आठ सेक्टर ने इस साल 31 मार्च तक पीएलआई के तहत 3,420 करोड़ रुपए इंसेंटिव का दावा किया है। उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग के आंकड़ों के मुताबिक इन दावों में से 2,874 करोड़ का भुगतान कर दिया गया है। नेक्स्ट न्यूज़ है कि सप्लाई चेन से जुड़ी मौसमी समस्याओं से बढ़ी महंगाई। देखिए, वित्त मंत्री जो निर्मला सीतारमण है उन्होंने बुधवार को कहा कि आपूर्ति से जुड़ी मौसमी समस्याओं के कारण महंगाई बढ़ी है और जरूरी सामान की कीमतों में नरमी लाने के प्रयास के साथ उस पर लगातार नजर रखी जा रही है। सीतारमण ने ईंधन और प्राकृतिक गैस के दामों में कमी लाने के प्रयासों का भी जिक्र किया। देश में इनका आयात किया जाता है और कोरोना तथा रूस यूक्रेन युद्ध के कारण वैश्विक बाजारों में ईंधन के दाम ऊंचे हैं। यहाँ मीडिया के, मीडिया से बात करते हुए सीतारमण ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी ने नवंबर 2021 में ईंधन पर लगने वाले उत्पादन शुल्क में कटौती का निर्देश दिया था।
चलिए नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं, जो है इंटरनेशनल पेज से। अफगानिस्तान पर बने क्षेत्रीय समूह में भारत को भी शामिल होने का आमंत्रण। देखिए, रूसी विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव ने कहा है कि पड़ोसी अफगानिस्तान में स्थिरता के लिए बने चार देशों के क्षेत्रीय समूह कॉन्वेंट में शामिल होने के लिए भारत को भी आमंत्रण भेजा गया है। उन्होंने मंगलवार को न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान यह बात कही है। सर्गेई लावरोव ने कहा कि रूस, चीन, पाकिस्तान और ईरान अफगानिस्तान में मिलकर काम कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि संगठन में कुछ और पड़ोसी देशों को शामिल किया जाए। उन्होंने कहा कि इस माह कार क्वार्टेंट के विदेश मंत्रियों ने चीन के विदेश मंत्री छिन कांग की अध्यक्षता में बात की थी, मुलाकात हुई थी और उज्बेकिस्तान के समरकंद में चर्चा की गई थी। इस दौरान हमने अफगानिस्तान के पुनर्निर्माण और आर्थिक मामलों को लेकर तालिबान शासन से सहयोग का फैसला किया था। साथ ही अफगानिस्तान में आतंकी गतिविधियों पर भी चिंता व्यक्त की थी। अमेरिका और दक्षिण कोरिया मिलकर बनाएंगे परमाणु हथियार। उत्तर कोरिया के परमाणु हमले की धमकी का जवाब देने के लिए अमेरिका और दक्षिण कोरिया साथ मिलकर परमाणु हथियार बनाएंगे। इस हफ्ते दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति यून सुक योल के व्हाइट हाउस के दौरे से यह स्पष्ट होकर आया है कि अमेरिका और दक्षिण कोरिया किम जोंग उन की उत्तर कोरिया सरकार से लगातार परमाणु मिसाइल के परीक्षण जो उत्तर कोरिया कर रहा है उससे वो चिंतित हैं। इस कड़ी में बुधवार को बाइडेन प्रशासन के एक अधिकारी ने बताया कि उत्तर कोरिया के परमाणु हमले की धमकी के जवाब में अमेरिका कोरियाई प्रायद्वीप में परमाणु मिसाइलों से लैस पनडुब्बियां तैनात करेगा और 40 साल के इतिहास में यह दूसरा मौका होगा जब अमेरिका इस क्षेत्र में पनडुब्बियों की तैनाती करेगा। ऊर्जा व खाद्य सुरक्षा व अन्य क्षेत्रों के साथ काम करेगा भारत। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा है कि ऊर्जा, खाद्य सुरक्षा दो ऐसी वैश्विक तात्कालिक चुनौतियां हैं जिस जिनका विकासशील देश मौजूदा समय में सामना कर रहे हैं। भारत आने वाले दिनों में अन्य देशों के साथ मिलकर इन मुद्दों पर काम करेगा। गुयाना से गुयाना से सोमवार को पनामा पहुंचे जयशंकर ने मंगलवार को यहां चौथी भारत सीका मंत्री स्तरीय बैठक में हिस्सा लिया। सेंट्रल अमेरिकन इंटीग्रेटेड सिस्टम मध्य अमेरिका देशों का एक आर्थिक और राजनीतिक संगठन है। बैठक में जयशंकर ने मजबूत संबंध बनाने और विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय और बहुपक्षीय मुद्दों पर मंचों पर भारत का समर्थन करने के लिए सीका को धन्यवाद दिया है। उन्होंने कहा कि ऊर्जा और खाद्य सुरक्षा शायद दो सबसे तत्काल वैश्विक चुनौतियां हैं जिनका दक्षिण सामना कर रहा है। तो ये आज का यानी 27 अप्रैल 2023 का Dainik Jaagran का राष्ट्रीय संस्करण था। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।